नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल जड़धारी क्लासिज में दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे वीकली करंट फिर्स सीरीज में तीन मार्ट से लेकर दस मार दोजार 24 तक के सभी महत्तपूर्ण करंट फिर्स क्वेशनों के बारे में तो चले दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो पहला क्वेशन है उत्राखन में किसे बेस्ट नैनो क्रेटर अवार्ड से सम्मानित किया गया तो पहला का जो आंसर है वो है पियूस प्रोहित को Best Nano Creator Award से सम्मानित किया गया है जानते हैं दोस्तों इस question के बारे में details तो हाली में दिल्ली में आज़ित National Creators Award कारेकरम में परधानमंत्री नरेंदर मोजी द्वारा Content Creators को सम्मानित किया गया है इसमें उत्राखंड के चमोरी जनपत के निवासी है जो पियूस प्रोहित है ये है चमोरी जनपत के और इनको भी Best Nano Creator Award से सम्मानित किया गया ह। पियूस प्रोहित Content Creators है और पियूस प्रोहित अपने Creative Content के जरी उतराखंड के लोकला और समस्कर्दी को नए clever के साथ लोगों के सामने रखते हैं और इसलिए इन्हें best nano crater award से भी सम्मानित किया गया है तो किसको किया गया प्यूस प्रोहित अगरा question है हाली में उत्रा खंड में किसे संगीत नाटक अकादमी सम्मान से सम्मानित किया गया नेंतार के वरिष्ट रंग कर्मी वह युगमंच के संस्थापक और निर्देशक स्री जहूर आलम को भारते रंगमंच में निर्देशन के छेतर में महामहिम राष्ट पते जी द्वारा संगीत नाटक अकादमी सम्मानित किया गया है अपरिष्णिया से यह बन सकता है कि जो जहूर आलम है उनका संबन किस छेतर से है तो वह यह क्या है रंग कर्मी है युगमंच के संस्थापक और निर्देशक हैं और निर्देशन छेतर में उकार करते हैं और इसलिए इने संगीत नाटक अकादमी से सम्मानित किया गया है उन्हें संगीत नाटक अकादमी की और से 2023 के राष्ट्य पुरुषकार के लिए चुना गया है हाले में राष्ट्पती द्रोपती मुरुब ने 2022 और 2023 के लिए विभीन छेतरों के कुर 94 कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी पुरुषकार परदान किये हैं और उनने विज् हिंदी साहित भारत्य संस्था का तीन दिवसिया व्यचारिक आयुजन दिल्ली में आयुजित किया रहा है इस कारेकरा में उत्राखंड का परति नित्व किसके द्वारा किया जा रहा है तो इसका सही आंतर हो जाएगा ओप्शन सी डॉक्टर मंझू嘆 पंडे जी द्वारा दिल्ली में आयुजित जो यह भारत्य संस्था का तीन दिवसिया व्यचारिक आयुजन है तो इसमें उत्राखंड का परति नित्व कौन कर रहे हैं तो डॉक्टर मंझू पंडे कर रही हैं हिंदी सायत के भारत्य संस् और साहित्यकार हैं जो इस तर पर हिंदी साहित्यके लिए विभिन समभाण विप्राप्त कर चुकी हैं और उन्हें उत्राखण राज के सरवो सम्मान तीरोर्ट तली समभाण 2023 भी इन्हें सम्मानित क्या जा चुका है और साथ इसा सिक्षा के छेत्र का सर्वो सम्मान सेलेस मट्यानी पुरुषकार 2011 भी ये प्राप्त कर चुकी हैं डॉक्टर मंजु पांडे नेक्ट यहां पर उत्राखन में हिमाले कल्चर सेंटर का आउजन कहां किया जा रहा है तो सहीरा आन से हुजाएगा देहरा दून में देरादुन में हिमालय कल्चर सेंटर का आयजन किया जा रहा है हिमालय कल्चर सेंटर देरादुन में आयजन किया जा रहा है और इसका आयजन आठ से दस मार्ज तक किया गया है उद्देश से क्या है तो अदिवेशन का उद्देश से उत्राखन में फिजियो थेरेपी चिकित सा पद्धति को बढ़ावा देना और साथ में सौध कारियों को प्रोच्छाहन देना है अधिवेशन का उद्गाटन उत्राखन के राजजपाल लेफटनेंट जनरल गुरमीर सिंग करेंगे और इंडियन एसोसेशन ऑफ फिजियो थेरेपिस्ट की और से 61 वार्षिक अधिवेशन का आईज़न ये किया जाएगा तो ये अधिवेशन कौन सा है तो 61 वार्षिक अधिवेशन है ये नेक्ट एप कोईसन नमबर 5 वर्षिव धोजार 23 में दुनिया की सबसे कम प्रजनंदर कहा दर्ज की गई है तो सही अंसर इसका डक्षन कोरिया बी आप्षन हो जाएगा सही अंसर डक्षन कोरिया की जनमदर 2023 विश्व में सबसे कम दर्ज की गई है और सबसे अधिक दर के साथ नाइजर दुनिया में सबसे अधिक जन्मदर वाला देश यहां पर इन आटड़ों के अमस्वार है और इसके बाद दूसरा इस्तान है माली का 2024 में भारत की जन्मदर 2.122 जन्मपर्ति महिला है जो 2023 से 0.79% कम है और इसी तरह 2023 में भारत की जन्मदर जो दर है पहला देश कोन बना है सही आंसर इसका मौरिसस बना है भारत की जन्मदर पहल में सामिल होने वाला पहला देश बन गया है जिससे मोरिशस के लोगों को बहतर गुणवत्ता वाली Made in India जेनरिक दवाईयां उपलब्द होंगी और उन्हें इनका लापी मिलेगा और इस परियोजना को Pharmaceutical विभाग द्वारव वर्स 2008 में जन ओसदी अभियान के नाम से सुरू किया गया है वर्स 2015-16 में अभियान को PMBJP यानि प्रधान मंतरी भारतिया जन ओसदी परियोजना के रूप में इसको नया रूप ये प्रधान किया गया है नेक्ट अंतराष्ट्य गीता महुत्सव दोजार चोबिस कहां आज़ू किया गया है इंपर्टन कोसन है स्रिलंका में अंतराष्ट्य गीता महुत्सव दोजार चोबिस तो ये स्रिलंका के कोलंबो में आज़ू किया गया है आज़ू एक से तीन मार तक आज़ू किया गया है और इसकी थीमे वसुधेव कुटुमकम तो ये इंपोर्टन है ये आपको नोट कननी है अंतराष्ट्य गीता महुत्सव दोजार त्याइस का आज़ू किया गया था कुरुचेतर हरियाना और ये है दोजार चोबिस तो दोजार चोबिस का आज़ू से लंका के कोलंबो में किया गया अंतराष्टे गीता महोचाव का इधियास के अगर हम बात करें तो इसकी सुरुवात हुई थी 1989 में राष्टे पर्विसे गोशित के के 2002 में और गीता जियन्ती हरवर्स मारे सीरस महा के सुकल पक्स की एकादसी को मनाई जाती है अंतराष्टे इस तर पर अगर हम बात करें गीता महोचाव के आज़न की तो साल 2019 में यह तिह और पहली बार देश से बाहर मोरिसस और लंडने मनाई गया और इसका आज़न सितमबर 2022 में कनाड़ा में भी इसको आज़ुत किया गया था अंतराष्टे इस गीता महोचाव का आज़न 2023 में और अप्रेल में और परतम अंतराष्टे इस गीता पार की स्थापना ब्रेम्टन कनाड़ा में की गई नेएक नेशन यहां पर हाली में विस्वा आर्थीक मंच ने चोथी जीव विच्यान और दोगिक क्राम्ति केंद्र का सुभारम कहा किया है तो सही आंजर है तेलंगाना में तो विश्व आर्थिक मंच ने तेलंगाना में चोथी और दोगिक क्रांति केंदर का सुभारम किया स्वास्त सेवा और जीविग्यान का यहाँ पूरे विश्व में पहला केंदर होगा विश्व आर्थिक मंच एक स्विस गैर लावकारी यह अंतराष्ट संगतन है जिसकी स्थापना 1971 में हुई थी और इसका मुख्याले कहा है स्विट्जर लेंड के जिनेवा में है तो ये भी कई बार एक्जामे प्रस्न इस प्रकार से पूछे जाते हैं और विस्व आर्थिक मंजवारा कौन-कौन सी रि रिपोर्ट और इंक्लोजिव ग्रोथ एंड डवरफ्मेंट रिपोर्ट इस सारे रिपोर्ट विस्व आर्थिक मंजवारा जारी की जाती है नेक्ट यहां पर सीमा सुरक्षा बल यानि B.S.A.P की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है तो सुमंध कुमारी बनी है B.S.A.P की पहली महिला स्नाइपर D.O.P हो जाएगा क्वेस्व नमबर दस है प्रते एक वर्ष किस दिथी को विश्व सरवन दिवस मनाये जाता है तो इसका सही आंसर है तीन मार्च को मनाये जाता है प्रती वर्ष विश्व सरवन दिवस के रूप में यहाँ पे जो विश्व सरवन दिवस मनाये तीन मार्च के मनाये जाता है और यह एक विश्व के स्वास्थ देखवाल कारेकरम है यह 2007 में हर साल जिनेवा में विश्व स्वास्थ संगठन के मुख्याले से मनाये जाता है इस दिन का उदेश सरवन हाने से पीड़ित रोग् में जाग रूपता पर चर्चा की गई है विश्व सरवन दिवस पहले अंतराश्थ कान देखवाल दिवस के रूप में मनाये जाता था और अगर हम 2024 की थीम की बात करें विश्व की बात करें यह इंपोर्टेंट है तो चेंजिंग माइंडशेट लेट्स मेक एर एंड हेर ये क्या है इसका थीम है जैक देश में तीनों की सरवादिक संख्या कौन से राजे में है तो सही आंसर मद्यपरदेश में तेनों की सरवादिक संख्या है केंजρεय प्रियावर्ण वन और जरुआय की परिवरतन मंतरी भुपेंद्र रियाद होने 19 फरवरी 2024 को नई दिली मे भारत में तेनों की इसीपर रिपोर्ट जारी की रिपोर्ट से पता चला है कि देश में तेनों की सरवादिक संक्या 3970 मध्य पर्दिश में है इसके बाद महाराष्ट में 1985 65 है और कनाटक में 1879 यहाँ पर क्या है तेनों की संक्या और टमिल्लाड में परते नोसीनाने लक्ष दीप के मिनिकाय दीप में इंडियन नेवल सिप ने आएनस जटायू का उद्धगहाटन किया है, इंपोर्टन ना यहे, कावर्ती में आएनस धी प्रक्षक के बाद, आएनस जटायू, लक्ष दीप में दूसरा नोसीनिक अड़ा है, कावर्ती 2027 की विश्व एथलेटिक्स चेंपियनशिप का मेजबान देश कौन सा है तो यह इंपोर्टेंट कोईशन है और इसका सही आंसर जाएगा चाइना विश्व एथलेटिक्स परिसद ने 2027 विश्व एथलेटिक्स चेंपियनशिप 2027 की मेजबानी के लिए बीजिंग चीन को चुना है नेक्स्ट प्रतिवर्ष राष्ट्य सुरक्षा दिवस का मनाये जाता है तो चार मार्च को प्रतिवर्ष राष्ट्य सुरक्षा दिवस की रूप में मनाये जाता है और इसकी सुरवात 1972 को हुई थी राष्ट्य सुरक्षा परिसद की इस्थापना चार मार्च 1966 क स्वास्त और परियावरन आंदोलन विक्सित करने के लिए किये गई थी हाली में गर्वपात को समयधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है तो सही आंचर जाएगा इसका फ्रांस फ्रांस गर्वपात को समयधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश है महिलाओं को गर्वपात का समयधानिक अधिकार देने वाला फ्रांस विश्व का पहला देश बन गया है फ्रांस के समयधान में गर्वपात के अधिकार को सामिल किया गया है और फ्रांस की संसद ने इसे पहले ही समिधान के अनुषेद 34 में संसदन के रिए एक विधियक को मंजुरी दी गए सिता कि महिलाओं को गरवपाद के निकार की गारंटी दी जा सके तो दोस्तों यह इस वीक के मौश्ट इंपोर्टेंट 15 करंट फियर्स वीकली क्वेशन तीन मार्स से लेकर 10 मार्स 2024 तक के महत्वपूर्ण करंट फियर्स यहां पर हो चुके हैं उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आए और साथ साथ इसके नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारी वेवसाइड पर और अगर आपको वार्सिकांग चेह करंट फियर्स यह करंट फियर्स की यह लिए हमारी इबूक होती है उत्राखंड की और नेशनल लेवल की तो दोस्तों नेकर साथ तक लिए धन्यवाद